लास्ट क्लास तक हम मेटल्स नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे और कौन सी प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे? तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ तक हम बात करके आए थे कि भैया केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। ठीक है? तो अब आप, अब अपन उसके आगे कंटिन्यू करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ में, उस आगे की चीज़ें कि भाई क्या क्या है केमिकल प्रॉपर्टीज़ के अंदर में फीचर्स ठीक है? ओके तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ में हमने सबसे पहली चीज़ पढ़ी थी। क्या पढ़ा था कि भैया ऑक्सीजन से जब रिएक्ट करता है तो ऑक्सीजन से जब रिएक्शन होती है तो क्या बनता है? तो अपने को पता है कि भैया ऑक्साइड्स बनता है। वाटर से रिएक्ट करता है तो क्या बनता है? अपने को हाइड्रोक्साइड्स बनता है। ठीक है, ये दो रिएक्शंस अपन पढ़े थे। तीसरा रिएक्शन बस पढ़ा था हम लोगों ने कि मेटल अगर एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो सॉल्ट बनाता है और साथ में हाइड्रोजन गैस देता है। यहाँ तक अपन बात कर चुके थे। मुझे फटाफट बताओ कि कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि सर यहाँ तक में मेरे को समस्या है, चीज़ें समझ में नहीं आई थी। जो अभी जितनी चीज़ें मैंने बोली, इतने में किसी को समस्या है तो मुझे फटाफट बता दो कि सर यहाँ तक में समस्या है, कोई चीज़ है जो समझ में मेरे को नहीं आई थी। बोलो। कोई ऐसा जो कहना चाहता है कि सर जो आपने बताया है यहाँ तक इसमें मेरे को जादू हो गया था कोई चीज़। सारे बोले नो सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वेरी गुड बेटा वेरी गुड चलिए, ठीक है। ओके अनीश, अंशुल सब बोल रहे हैं कि अच्छा दो ही लोग बोल रहे हैं कि सर कोई समस्या नहीं है। भाई और सबको समस्या है क्या? कोई ऐसा जो बोलना चाहता है सर समस्या है, मेरे को समझ में नहीं आया। बस दो ही लोग बोल रहे हैं कि सर समस्या नहीं है मतलब कुछ लोगों को समस्या है। Reaction of sodium with water sir क्या होता है? ठीक है। रिएक्शन कौन है? समीर बाबू। देखिए Sameer Babu reaction of sodium with water sodium जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो क्या देगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड और साथ में क्या देगा? हाइड्रोजन गैस याद करो मेटल्स विथ वाटर क्या होता है? तो हाइड्रोक्साइड देता है और साथ में हाइड्रोजन गैस देता है। ठीक है? चलो, ठीक है। तो यहाँ तक अपन बातें कर चुके थे। अब आज आ, आगे आते हैं उससे आगे और the next kind of reaction को पढ़ते हैं that is known as displacement reaction ठीक है? तो नेक्स्ट टाइप ऑफ़ रिएक्शन के बारे में बात करते हैं that is displacement reaction इसको ऐसे बोलते हैं अपन आपके लैंग्वेज में ऐसे बोल सकते हो बुक्स में देखोगे तो बोलेगा metals with solution of metal salts metals with solution of metal salts ये रिएक्शन बोलता है या ऐसे बोलेगा सिंपली Displacement Reaction तो अपन बात करते हैं Displacement Reaction के बारे में। भाई साहब चल जा। हाँ चल रहा है। Displacement Reactions ठीक है? ये किसके बीच में होती है? तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। Metals with solution of metal salts ठीक है? ये किसके बीच की रिएक्शन है? तो मेटल का सॉल्यूशन ऑफ़ मेटल सॉल्ट्स के साथ, ठीक है? किसी को इसमें तो समस्या नहीं होनी चाहिए ओके चलो अब आगे बात करते हैं भैया रिएक्शन होती कैसी है। तो देखो इसका एक बेस्ट एग्जांपल है अपने पास, वो अपन देख लेते हैं पहले, उसके बाद बात करेंगे, ठीक है? तो इसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल है अपने पास, देखो अपन मैं दिखाता हूँ उस एग्जांपल को।
आप लोग हो सकता है कभी अपने स्कूल लैब में देखे भी होंगे। अपन लोगों ने क्या किया कि यार एक डब्बा लिया, ठीक है, बीकर मान लो, ठीक है, हमारे लोकल लैंग्वेज में बीकर, साइंटिफिक लैंग्वेज में बीकर, ठीक है, तो एक बीकर ले लिया, ओके। इस बीकर में क्या किया कि इसमें डाल दिया कॉपर सल्फेट, ठीक है। अब कॉपर सल्फेट क्या होता है, कुछ समझ लो, कुछ एक ऐसा सॉल्यूशन है, एक ऐसा कंपाउंड, एक ऐसा सॉल्यूशन जिसका कलर जो होता है वो स्काई ब्लू कलर का होता है, ठीक है, बिल्कुल आसमान के कलर का होता है ये कॉपर सल्फेट, ठीक है, जिसको अपन एक और भी नाम से जानते हैं, that is known as blue vitriol. इसको एक और भी नाम बोला जाता है, that is blue vitriol, ठीक है। तो इसमें ले लिया है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। और इसका हमारे डेली लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं बताऊँगा कि इसका इंपॉर्टेंट रोल मैंने क्यों बोला कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं समझाऊँगा उस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसका अपने डेली लाइफ में, ठीक है। तो हम लोगों ने ले लिया है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। क्या किया कि इसके अंदर में डाल दिया एक नेल, ठीक है। तो मैं नेल थोड़ा सा अच्छे से बना लेता हूँ, इसको मैं इस साइड बना रहा हूँ, ठीक है। ये नेल है अपने पास, ठीक है, वो अपने नाखून वाला नेल नहीं है, आयरन नेल है, ठीक है, कांटी जिसको बोलते हैं, ध्यान रखना कि कांटी डाल दिया, ओके। चलो, तो ये अपने पास एक कांटी इसके अंदर में डाल दिया, ओके। किसका कांटी है भाई साहब, तो ये आयरन की कांटी है, ठीक है। तो आयरन को अगर साइंटिफिकली बोलते हैं फेरस, इसके लिए अपन यूज करते हैं लेटर that is Fe, ठीक है। तो अपने पास आ गया, इसका सिंबल है एफई, और ये हो गया अपने पास कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन, ठीक है। जैसे ही इसमें आयरन को डालते हैं, ये जो कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन था, इसका पहले से जो कलर था वो था ब्लू। इसको डालने के बाद होता क्या है कि इसकी कहानी थोड़ी बदल जाती है और ये भाई साहब थोड़े इस तरीके से हो जाते हैं, ठीक है। इसका जो कलर होता है, जो पहले ब्लू था, अब इसका कलर जो होता है वो हो जाता है ग्रीन, ठीक है। और जो ये कांटी जो हमने डाला था इसके अंदर में, ये जो कांटी जो थी, चलो थोड़ा सा ये, हाँ थोड़ा मोटा ही बना लेते हैं अपन, चलो सही है, ओके। ये जो कांटी है इसके अंदर में ना एक लेयर डिपॉजिट हो जाती है। ये जो कांटी है इसके ऊपर में एक लेयर डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है, और इस कांटी की जो थिकनेस है वो थोड़ी बढ़ जाती है, ठीक है। ये जो लेयर है, ये लेयर देखा जाए तो ये लेयर का जो कलर होता है वो थोड़ा सा होता है रेडिश ब्राउन कलर का, रेड ब्राउन कलर का, नहीं दिख रहा है क्या? चलो इसको मैं थोड़ा सा इधर करता हूँ, ठीक है। ये होता है रेड ब्राउन कलर का, ओके। ये जो सॉल्यूशन है वो हो गया है अपने पास ग्रीन। तो अपन कहते क्या है कि देखो हुआ क्या है यहाँ पे, पहले इस चीज को समझ लो। सर नहीं है, सर मैंने देखा था एक्सपेरिमेंट स्कूल में, क्या बात है, स्कूल में एक्सपेरिमेंट देखा था तो बहुत अच्छी बात है। चलो तो बात करते हैं अपन कि यहाँ हुआ क्या। हुआ कुछ ऐसा कि जैसे ही कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में इस आयरन को डाला, ये आयरन क्या है ना बहुत ताकतवर है, ठीक है, बहुत ताकतवर होता है आयरन। तो आयरन गया, उस आयरन ने क्या किया, ताकतवर in the sense of reactivity, ऐसा नहीं कि उसका बाइसेप्स बहुत स्ट्रांग है, नहीं ऐसा नहीं है भाई, रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। तो आयरन यहाँ जाता है और जहाँ ये कॉपर सल्फेट जो बैठा हुआ था वहाँ से कॉपर को बोलता है चल तो यहाँ से फुट, तो कॉपर को यहाँ से भगा देता है और खुद उसके जगह बैठ जाता है। तो जो कंपाउंड बन जाता है वो कंपाउंड बन जाता है F E S O four।
जिसका कलर होता है ग्रीन तो ये सॉल्यूशन जो होती है ग्रीन कलर की हो जाती है, ठीक है? और जो बेचारा यहाँ से कॉपर बाहर निकलता है, वो आके इस आयरन नेल के ऊपर डिपॉजिट हो जाता है, जिसके वजह से इसका जो कलर है वो रेड ब्राउन हो जाता है। तो बेसिकली हुआ क्या? बेसिकली मैं इसको देखो इस तरीके से लिखता हूँ, मैं साइड में थोड़ा सा इसको मैं इस तरीके से लिखता हूँ, जो मैंने डायग्राम में बनाया उसको मैं यहाँ पे एक रिएक्शन के तौर पे लिखता हूँ, इसको ध्यान देना, ठीक है? थोड़ा सा इसको अपन नीचे कर लेते हैं हाँ। तो मैं यहाँ पे एक रिएक्शन के फॉर्म में लिखता हूँ, इसको ध्यान देना कि मैंने क्या लिखा है। Copper sulphate aqueous plus iron, ये दे दिया अपने को FeSO4 और साथ में कॉपर, ठीक है। इसका कलर कैसा था? तो ब्लू था। इसका कलर कैसा है? तो ग्रीन है। ये एक्वस नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, तुम्हारे लिए समस्या नहीं है, ठीक है। तो ब्लू कलर जो है वो किसमें कन्वर्ट हो गया? ग्रीन कलर में। ये आयरन आया है और आयरन आके कॉपर को बोला कि चल ढीसुम यहाँ से तू हट, कॉपर को हटा दिया और खुद इसके जगह पे बैठ गया। बिल्कुल ये वैसी ही कहानी है यार, जैसे खिड़की के पास बैठते हैं ना, खिड़की के पास बैठने की लड़ाई होती है ना, या फिर स्कूल्स में भी किसी किसी बेंच पे बैठने की लड़ाई होती है। मेरी लड़ाई स्कूल में पीछे वाले बेंच पे बैठने के लिए हुआ करती थी, आगे वाले पे कभी नहीं होती थी। बहुत लोग के आगे वाले पे बैठने के लिए होती है, ठीक है। तो <laughs> तो हुआ क्या यहाँ पे कि ये जो आयरन आया इसने कॉपर को मार के यहाँ से भगा दिया और इसकी जगह पे आयरन खुद ही बैठ गया। तो अपने पास क्या बन गया formula, F E S O four plus C U. ये जो रिएक्शन है, इस रिएक्शन को बोला गया Displacement Reaction. क्यों बोला गया डिस्प्लेसमेंट? क्योंकि एफई ने क्या किया है, कॉपर को वहाँ से डिस्प्लेस कर दिया है। कोई ऐसा है जिसको ये पूरी कहानी समझ में नहीं आई कि सर कहानी में हुआ क्या? फटाफट मुझे बताओ कि सर ये कहानी समझ में नहीं आई है। फटाक से मुझे मैसेज करो सर ये जादू हो गया है। चलो ऑडियो ऑन करके बोलना चाहते हो तो बोल सकते हो, मैं तुम्हें अलाउ कर रहा हूँ, ऑडियो ऑन करके बोल सकते हो, बोलो। कोई ऐसा है जिसको समझ में नहीं आया?
सर नीचे वाली नजर नहीं
कौन सा नीचे वाला ये रिएक्शन?
यस सर।
बेटा रिएक्शन में क्या हुआ, आयरन और कॉपर सल्फेट था, कॉपर सल्फेट में क्या किया, आयरन गया, कॉपर को यहाँ से हटाया, उसके जगह खुद बैठ गया, तो कॉपर आ गया बेचारा बाहर और आयरन सल्फेट के साथ बैठ गया। सल्फेट को मान लो खिड़की है, डेली लाइफ में बहुत अलग अलग तरीके के रिप्लेसमेंट्स अपन देखते हैं, तो ऐसी कॉपर नजर नहीं आ रहा है ठीक से, चलो ठीक है, तो मैं कैमरा नीचे कर दूँ, अब ठीक से नजर आ रहा है,
सर ठीक से नजर नहीं आ रहा है। यस सर।
ठीक है। चलो तो बेटा इसको फटाफट इस पूरी कहानी को नोट कर लीजिए। हेडिंग है Displacement Reaction, इस पूरे डायग्राम को बनाओ। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर आपको कैसे पता था कि आयरन ज्यादा ताकतवर है, कॉपर कम ताकतवर है? तभी तो आयरन कॉपर को मार के यहाँ से भगा दिया। तो ये ताकत वाली जो चीज इसके ऊपर आएँगे, बट इस फटाफट इस कहानी को नोट करो फटाफट, फिर अपन बात करेंगे कि कौन ताकतवर है कौन कमजोर है। करो जल्दी।
हो गया डन हो गया। चलो डेली यूज बताता हूँ बेटा, डेली यूज इसका बता रहा हूँ मैं, सही हम रखो, पता चलेगा कि ये कहाँ आता है, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा इसका डेफिनेशन में लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको समस्या ना हो। चलो तो इसको डिफाइन कैसे करते हैं, इसको डिफाइन ऐसे करते हैं, ऊपर कर देना अपन, हाँ हो जा भाई, क्या है यार ये तो नहीं हो रहा है, हाँ हो गया, ठीक है। तो इसको डिफाइन कैसे करते हैं, बोलते क्या है, high reactive metal, high reactive metal displaces low reactive metal, reactive metal from its compound, ठीक है। ये डेफिनेशन हो गया, कुछ नहीं है, वही कहानी है। कहानी क्या है कि जो हाई रिएक्टिव मेटल था वो अपने से लो रिएक्टिव मेटल को क्या करता है, मार के भगा देता है, खुद उसकी जगह पे चला आता है, मतलब उसको क्या करता है, डिस्प्लेस कर देता है। इसी रिएक्शन को अपन क्या बोलते हैं, Displacement Reaction बोलते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल अपन देख चुके हैं। अब बात ये होती है कि यार सर आपको कैसे पता कि कौन हाई रिएक्टिव है कौन लो रिएक्टिव है, ठीक है। मेरा मन करे मैं बोलूँगा सर कॉपर हाई रिएक्टिव था तो आप तो देखने नहीं गए। तो ये रिएक्टिविटी डिसाइड कैसे होती है, ठीक है। तो कौन हाई रिएक्टिव है कौन लो रिएक्टिव है, reactivity is decided by, reactivity is decided by reactivity series. Reactivity जो है वो डिसाइड होती है रिएक्टिविटी सीरीज से, ठीक है। तो एक सीरीज है, उस सीरीज को आप देखोगे तो पता चल जाएगा कौन हाई रिएक्टिव कौन लो रिएक्टिव। बिल्कुल अब सीरीज की ऐसी चीज है तो समझ लो, ऐसे अगर हम क्रिकेट के रिस्पेक्ट में बात करें तो ऐसे समझ लो कि यार अपने को पता होता है कि कौन अच्छा प्लेयर है कौन खराब प्लेयर है, कैसे उसके स्कोर से पता होता है, ठीक है। उसके स्कोर से या उसने कितने विकेट्स लिए, उसके परफॉर्मेंस से हम डिसाइड कर पाते हैं कि यार कौन कैसे प्लेयर्स हैं, ठीक है।
तो वैसी ही कहानी कुछ यहाँ समझ, या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ई जो लोग देखते हैं उनको पता होगा कि यार ये दोनों लड़ने वाले तो ये जीत जाएगा, ठीक है। ये आइडिया लगा लेते हैं अपन। कैसे आइडिया लगाते हैं? अपने को पता होता है कि यार ये बेटर प्लेयर है तो इसके जीतने के चांसेस क्या है, ज्यादा हैं। तो वहाँ चांसेस में बात होता है, यहाँ कंफर्मेशन में बात होता है कि हाँ ये उससे बेटर प्लेयर है तो ये जीत ही जाएगा, कोई समस्या नहीं है। तो वही कहानी है कि परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, अब कैसा परफॉर्मेंस, तो परफॉर्मेंस होता है, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, वो बहुत बाद में आपको पढ़ना है। तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, एक सीरीज डिफाइन करते हैं जिसमें ये पता चलता है कौन स्ट्रांग है कौन वीक है। तो उस सीरीज के बारे में अपन बात करते हैं कि कौन स्ट्रांग है कौन वीक है। यहाँ तक में किसी को समस्या है तो ये बता दो कि सर कोई जादू है समझ में नहीं आया। हाँ बिल्कुल, उसकी एबिलिटी रौनक सही है बेटा। चलो यहाँ तक में किसी को समस्या है नहीं है, ठीक है। तो मैं देखो एक आ, मैं एक स्क्रीन शेयर करता हूँ देखो, और उसमें आपको पता चल जाएगा कि कौन सा मेटल कितना रिएक्टिव होता है, कौन सा मेटल किससे ज्यादा रिएक्टिव है किससे कम रिएक्टिव है, ठीक है। तो स्क्रीन को शेयर कर रहा हूँ और फटाफट देखो और इसको टेबल को आप नोट डाउन कर लो, ठीक है। चलो तो मैं फटाफट एक स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, आप इस टेबल को देखो और फटाक से इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है। जस्ट अ मिनट, ये रही आपके पास रिएक्टिविटी सीरीज बेटा, ठीक है। अब इसमें क्या पता चल रहा है, देखो इसमें ध्यान से देखो क्या क्या पता चलेगा, ठीक है। कोई खुराफात मत करना वरना समझ लेना फिर, ठीक है। तुमको करने का मैं मौका ही नहीं दूँगा, रुक जा, वरना मुझे पता है तुम हो नालायक। चलो ठीक है, तो यहाँ पे बात कर, पता चलता है कि कौन कितना रिएक्टिव है, कौन कितना स्ट्रांग है, कौन कितना वीक है। कैसे पता चलेगा, देखो लिथियम पोटेशियम से ज्यादा स्ट्रांग है, पोटेशियम बेरियम से ज्यादा स्ट्रांग है, बेरियम कैल्शियम से ज्यादा स्ट्रांग है, कैल्शियम सोडियम से ज्यादा स्ट्रांग है, सोडियम मैग्नीशियम से ज्यादा स्ट्रांग है। ये एक सीरीज अपने को मिल गई है। इसमें दो हैं जिसको इग्नोर मार के चलना है, that is carbon and hydrogen, क्योंकि हम मेटल्स के बारे में पढ़ रहे हैं, नॉन मेटल्स के बारे में कोई चर्चा नहीं है, तो इन दोनों को इग्नोर कर देना, ठीक है। आप लिखना चाहो तो लिख लो, लिखना तो उसको ब्रैकेट के अंदर में डाल लेना, ठीक है। ओके, दूसरी चीज कि अगर मान लो अपने पास ऐसा हुआ कि निकल और कैल्शियम में कंपैरिजन हुआ, तब क्या बोलोगे? तो सर अपने को पता है कि कैल्शियम ऊपर है निकल नीचे है, मतलब कैल्शियम की रिएक्टिविटी ज्यादा है, मतलब कैल्शियम ज्यादा स्ट्रांग है और निकल जो है वो कम स्ट्रांग है, मतलब कैल्शियम क्या करेगा, निकल को उसके अकाउंट में से मार, उसके कंपाउंड में से मार के उसको भगा सकता है। तो ये आपके पास एक पूरी रिएक्टिविटी सीरीज है, इसको फटाफट अपने कॉपी में छापो और फिर एग्जाम्पल्स पे बात करेंगे कि कहां कहां रिएक्शन हो सकता है, कहां कहां रिएक्शन नहीं हो सकता है। तो फटाफट इस इक्वेशन को, फटाफट इस पूरे टेबल को छाप लो, ठीक है। साइड की चीज आपको लिखने की जरूरत नहीं है, बस नेम्स लिख लो, ठीक है। कौन लो रिएक्टिव कौन हाई रिएक्टिव जो साइड में लिखे हुए हैं चार्ट बना के उसको लिखने की जरूरत नहीं है, बस आपको सिंपली नेम लिख लेना, जैसे lithium, potassium, barium, calcium, sodium, ये पूरा नेम लिख लो विथ सिंबल। फटाफट लिखो, चलो।
नहीं स्क्रीनशॉट नहीं लेना है, लिखना है। स्क्रीनशॉट नहीं चलेगा, लिखना है लिखना है, कॉपी पे लिखो। सर स्क्रीनशॉट ले लेगा ना। लिखो, कोई बात नहीं, मुझे, मेरे पास बहुत टाइम है, लिखो तुम। हम नालायक हो, ठीक है सर, हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, हम आलसी लोग हैं, हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, लेकिन बेटा हम बाद में नहीं पढ़ेंगे, तो इसलिए लिखो। हाँ जी, हो गया,
यस सर हो गया।
लिख लिए?
Yes sir.
चलो ठीक है,
नो सर.
चलो फटाफट जल्दी लिखो बेटा, जल्दी लिखो। मतलब टाइम दिया मैंने लिखने का, इसका मतलब ये थोड़ी है कि सर कोई बात नहीं कल तक भी लिखेंगे तो चलेगा। ओके अनीश, ओके बेटा ठीक है, चलो कुछ लोगों ने नहीं लिखा तो मैं एक मिनट वेट कर ले रहा हूँ ताकि सभी लोग लिख लें।
सर टिन और लेड क्या होता है? बेटा टिन और लेड भी एक मेटल ही है, दोनों मेटल्स ही है, टिन और लेड। चलिए ठीक है, तो अपन शेयर हटा रहे हैं, जस्ट अ मिनट। ओके, तो अपने पास टेबल आ चुका है और टेबल देख चुके हैं, तो अब उस टेबल का मैं एप्लीकेशन सिखाता हूं कि इसका एप्लीकेशन कैसे है, ठीक है। चलो देखो, मान लो मेरे को एक कंपाउंड, एक रिएक्शन दी गई और सिंपली इसमें तो आपको ये बताना है कि रिएक्शन होगा या नहीं होगा, प्रोडक्ट बनेगा नहीं बनेगा वो छोड़ दो, ये रिएक्शन पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है, ठीक है। तो मैं एक रिएक्शन यहाँ पे लिखता हूं, मैं रिएक्शंस लिख रहा हूं, आपको फटाफट बताना है कि रिएक्शन पॉसिबल है या नहीं है। Zinc plus FeSO4 gives ZnSO4 plus Fe, ठीक है। आपको चेक कैसे करना है, देखो चेक करने का मैं मेथड बताता हूं कैसे चेक करना है। आपको ये देखना है कि ये भाई साहब इस मेटल से हाई रिएक्टिव है या लो रिएक्टिव है। अगर आपका जो मेटल है वो कंपाउंड वाले मेटल से हाई रिएक्टिव है तो रिएक्शन होगा, ये आएगा इसको डिस्प्लेस कर देगा, और अगर ये लो रिएक्टिव है तो फिर ये रिएक्शन नहीं होगा। चेक करो कि एफई की जेडन की रिएक्टिविटी एफई से ज्यादा है या कम है। फटाफट चेक करके मुझे बताओ कि जेडन एफई से ज्यादा रिएक्टिव है कम रिएक्टिव है। सर जेडन जो है एफई से ज्यादा रिएक्टिव है, मतलब ये यहाँ पे आके इसको रिप्लेस कर देगा और अपने पास ये रिएक्शन हो जाएगी। फटाफट मुझे बताओ कि कोई ऐसा है जिसको ये एग्जाम्पल समझ में नहीं आया कि सर जादू हो गया, आपने कैसे बता दिया कि रिएक्शन होगा या नहीं होगा। कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि सर समझ में नहीं आया?
सर एक बार और बता दीजिए।
फिर से एक बार और बता दो, ठीक है। चलो अपने को पहले चेक करो कि इस रिएक्शन में दो मेटल्स कौन कौन से हैं। बेटा कौन कौन से हैं? सर जिंक आयरन है, सोचना ही नहीं है सर, दो तो दिख रहा है अपने को कि जिंक और आयरन है। अब अपने को देखना यह है कि जो मेटल है, अकेला जो मेटल है, कंपाउंड वाला नहीं, जो अकेला मेटल है वो कितना ताकतवर है, वो अंदर जो जो इसके साथ है, जो सल्फेट के साथ मेटल है, जो कंपाउंड वाला मेटल है उससे ज्यादा रिएक्टिव है या लेस रिएक्टिव है। तो अगर ये ज्यादा रिएक्टिव होगा तो इसको हटाएगा और उसके जगह पे आ जाएगा कंपाउंड में, और अगर लेस रिएक्टिव होगा तो इसको वो नहीं हटाएगा। जिंक ज्यादा रिएक्टिव है, एफई ज्यादा रिएक्टिव है? सर अपने को पता है कि जिंक ज्यादा रिएक्टिव है, तो क्या करेगा, जिंक आएगा, एफई को एक घुसा मारेगा, एफई बाहर और जिंक उसके जगह पे बैठ जाएगा, तो जिंक का कंपाउंड बन जाएगा और एफई यहाँ से क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, चलते बनेगा, ठीक है। क्लियर है? अब कोई ऐसा है जिसको अभी भी समझ में नहीं आया कि सर पता नहीं होगा कि नहीं होगा, समझ में नहीं आ रहा है?
हाँ जी जनता, फटाफट बताओ, क्लियर है? चलो ठीक है तो सर ये रिएक्शन होगी, ठीक है? तो अपने को सिंपली ये बताना है पॉसिबल और नॉट. टिक्का लगा रहे हैं मतलब होगा, टिक्का नहीं क्रॉस करेंगे मतलब नहीं होगा। सेकंड एग्जांपल, पहला सेकंड एग्जांपल पे बात करते हैं।
सर कैसे होगा?
फिर से बोलो,
सर कैसे होगा?
कैसे होगा बताओ। इन दोनों में ज्यादा रिएक्टिव कौन है? कौन बोल रहा है?
सर अंशुल।
अंशुल। इन दोनों में ज्यादा रिएक्टिव कौन है? जिंक और एफी में। जिंक और एफी में टेबल चेक करो, लिखवाया अभी table.
Sir zinc.
Zinc, zinc ज्यादा रिएक्टिव है। बताओ जिंक एफी को डिस्प्लेस कर सकता है कि नहीं कर सकता है?
सर कर सकता है।
कर सकता है। तो जिंक एफी को डिस्प्लेस कर रहा है कि नहीं कर रहा है? कर रहा है, ठीक है। कहां से? एफी के कंपाउंड में से। तो अकेला मेटल जो है अगर कंपाउंड में से डिस्प्लेस कर रहा है तो काम हो जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
अब चलेगा?
Okay sir.
चलो ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल में लिख रहा हूं फटाफट, मुझे देख के बताना कि ये पॉसिबल है या नहीं है, ठीक है। मैग्नीशियम सल्फेट, चलो आपके बारे में चेंज कर रहा हूं, ठीक है। MgSO4 compound कौन है? MgSO4, ठीक है। इसकी रिएक्शन कराई गई है Fe से। बताओ ये रिएक्शन में मैं प्रोडक्ट यहां लिख रहा हूं FeSO4 और साथ में Mg, ये रिएक्शन होगा या नहीं होगा?
सर होगा।
No sir.
होगा। एक Second, message करके बताओ मुझे होगा नहीं होगा।
No sir.
ज्ञान ऐसे नहीं दो, मैसेज करो, होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, मैसेज करके बताओ कि होगा कि नहीं होगा। अनिश बोला है सर नहीं होगा। भाई लोग मेरे, मुझे इतना बताओ, एफी ज्यादा रिएक्टिव है कि एमजी ज्यादा रिएक्टिव है? सर एमजी ज्यादा रिएक्टिव है। जब एमजी ज्यादा रिएक्टिव है तो वही तो कंपाउंड में बैठा है, वो अकेले बैठा है कंपाउंड में बैठा है सर, वही कंपाउंड में बैठा है। तो एफी की, एफी की इतनी ताकत है क्या कि इसको जाके यहाँ से डिस्प्लेस कर दो उसकी जगह बैठ जाए? नहीं सर, एफी की इतनी ताकत नहीं है कि यहाँ जाके इसको डिस्प्लेस करे उसकी जगह बैठ जाए। याद रखो कि अकेला मेटल जो है वो डिस्प्लेस करता है, कंपाउंड वाला किसी को डिस्प्लेस करने नहीं जाता। ये मेटल यहाँ आएगा और इसको डिस्प्लेस करेगा, ये जिंक यहाँ आएगा कंपाउंड में से इसको डिस्प्लेस किया था। तो एफी क्या एमजी को डिस्प्लेस कर पाएगा? नहीं सर, नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि एमजी ज्यादा ताकतवर है और एफी कम ताकतवर है। एफी की रिएक्टिविटी कम है और एमजी की रिएक्टिविटी ज्यादा है। तो हम इस रिएक्शन को बोल सकते हैं कि सर ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। चलेगा? हाँ जी जनता, फटाफट बोलो, चलेगा कि नहीं चलेगा? बोलो भाई, Message में बोलो, मैसेज में बोल के नहीं, चिल्ला के नहीं बोला बोलने के लिए, मैसेज में बोलो, चलेगा कि नहीं चलेगा?
Yes sir.
ओके ठीक है, चलो मैं थर्ड लिख रहा हूं, जिंक प्लस, मैं कंपाउंड का फॉर्मूला नहीं लिख रहा क्योंकि यहां कॉम्प्लेक्स बनता है, compound of gold, zinc plus compound of gold, ठीक है, तो बन जाएगा।
कंपाउंड ऑफ़ जिंक और साथ में बाहर निकल जाएगा गोल्ड। ये रिएक्शन पॉसिबल है या नहीं है? फटाफट मैसेज करके बताओ। Zinc plus compound of gold, मुझे नहीं पता गोल्ड का कंपाउंड क्या है, बट कोई तो कंपाउंड है, उसको जिंक के साथ रिएक्ट कराया गया तो बोलता है क्या है कि कंपाउंड ऑफ़ जिंक बन जाएगा और गोल्ड अपना बाहर निकल जाएगा। Is this reaction possible और not? Message करके बताओ फटाफट कि सर ये रिएक्शन होगा या नहीं होगा। बिल्कुल सारी जनता बोल रही है सर पॉसिबल है, सोचना ही नहीं है, ठोक दो ताली की पॉसिबल है। बिल्कुल सही बात है। देखो जिंक है, सिद्धू बाजी आ गए है ना, जिंक है, जिंक हाई रिएक्टिव है गोल्ड के कंपैरिजन में, तो गोल्ड को यहाँ से उसके कंपाउंड से डिस्प्लेस कर सकता है। आया एक ढिशुम मारा, गोल्ड यहाँ से बाहर, तो गोल्ड भैया यहाँ से बाहर हो गए और कंपाउंड ऑफ जिंक अपने पास बन चुका है। ये जो रिएक्शन, इसी रिएक्शन का यूज किया जाता है जब पहले जमाने में जो <clears throat> क्या होता था कि गाँव में, मैंने तुम लोगों को शायद लास्ट क्लास में बताया भी था कि गाँव में जाते थे ना तो गोल्ड को साफ करने के बहाने साफ कर दिया करते थे, ठीक है। तो गोल्ड को जब साफ कर दिया करते थे तो वहाँ गोल्ड का कंपाउंड बन जाया करता था एक्वारेजिया के अंदर में। तो करते क्या थे कि वो तो सोल्यूबल हो गया, तो पता तो चलता नहीं था कि उसमें कुछ गोल्ड है, तो वो लेके चले आए उस कंपाउंड को और उसमें क्या करते थे, फिर थोड़ा सा जिंक डाल देते थे। जैसे थोड़ा सा जिंक डालते थे तो गोल्ड अपना आसानी से बाहर निकल जाता था। ये जो गोल्ड है ये गोल्ड आसानी से बाहर निकल जाता था और कंपाउंड ऑफ जिंक बन जाता था। कंपाउंड ऑफ जिंक से अपना लेना देना नहीं है, गोल्ड सॉलिड फॉर्म में, मेटेलिक फॉर्म में बाहर आ गया, उसको फिर छन्नी से छान छान के बाहर निकाल लिया, सोना मिल गया। तो ये तरीका होता था पहले जमाने में, गाँव के जो लेडीज लोग हैं उनको बेवकूफ बनाते थे। ये जो सोना मतलब बोलते थे कि चलो आप लाइए हम आपका गोल्ड साफ कर देंगे, आपकी ज्वेलरी साफ कर देंगे, तो साफ नहीं करते थे, वो साफ कर दिया करते थे, ठीक है। तो यही रिएक्शन वो कराया करते थे। यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बनता है, वो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने कॉम्प्लेक्स का रिएक्शन नहीं लिखा, ठीक है बेटा समीर, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब मैं इसी पे एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, मुझे फटाफट बताना कि वो पॉसिबल है या नहीं है। तो यहाँ क्वेश्चन है, हाँ, कैन AgCl, AgCl मतलब सिल्वर क्लोराइड सॉल्यूशन, ठीक है, इसका सॉल्यूशन है। Can AgCl solution be kept in copper container?
ऑप्शन है यस नो ठीक है क्वेश्चन क्या है? पहले क्वेश्चन समझ लो। बोला क्या है कि सिल्वर क्लोराइड का सॉल्यूशन है एजीसीएल सॉल्यूशन है सिल्वर क्लोराइड का सॉल्यूशन है। बोला कि कॉपर के थाली में रख सकते हो। चलो, कब रख सकते हो? पहले ये समझ लो। अगर रिएक्शन होगा तो नहीं रख सकते। रिएक्शन नहीं होगा तो रख सकते हो। रिएक्शन नहीं हो रहा तो हम मेरा मन हम रखेंगे। मेरा मन कर, मेरा मन करता है, मेरे को पता है कि दही को अगर मैं प्लास्टिक कंटेनर में रखूँगा तो रिएक्शन नहीं होगा, लेकिन मेटेलिक कंटेनर में रखूँगा तो रिएक्शन हो जाएगा। तो मेटेलिक में नहीं रखते, किसमें रखते हैं? प्लास्टिक में। हालाँकि हम स्टील में खा लेते हैं, अलग चीज़ है बट प्रेफरेबली हम क्या करते हैं, उसको प्लास्टिक में या फिर ग्लास कंटेनर में रखना चाहिए। सेम कहानी यहाँ पे, रिएक्शन होगा तो नहीं रखोगे, रिएक्शन नहीं होगा तो रखोगे। फटाक से आंसर तो क्या होगा? और ये आपके ओलंपियाड का आया हुआ क्वेश्चन है। रख सकते हैं कि नहीं रख सकते हैं? अरे भाई लोग क्या कर रहे हो बताओ। AgCl है और साथ में कॉपर है Cu है। AgCl है और Cu है। मुझे सिंपल सा बताओ इसके बीच में रिएक्शन होगा कि नहीं होगा? कैसे पता करेंगे? देख लो ना किसकी रिएक्टिविटी हाई है, किसकी रिएक्टिविटी हाई है। किसकी रिएक्टिविटी हाई है कॉपर और सिल्वर में? फटाक से बताओ तो किसकी रिएक्टिविटी हाई है? किसकी रिएक्टिविटी हाई है, कॉपर की या सिल्वर की?
सर कॉपर की।
कॉपर की। तो रिएक्शन होगा कि नहीं होगा?
सर नहीं होगा।
अरे भाई मेरे कैसे नहीं होगा? ये कॉपर जाके यहाँ सिल्वर को ढिशुम करके भगा नहीं देगा? ये बताओ मेरे को तो। होगा कि नहीं होगा रिएक्शन? पार है कहानी।
सर होगा।
एक सेकेंड, ठीक है, मुझे मैसेज करके बताओ भाई। देखो यहाँ पे AgCl का कंपाउंड है, तो कंपाउंड में से कॉपर जाके उसको Ag को हटा सकता है कि नहीं हटा सकता? हटा सकता है सर। क्यों? क्योंकि कॉपर की रिएक्टिविटी हाई है और Ag की रिएक्टिविटी लो है। तो कॉपर हाई रिएक्टिव है, वो जाएगा AgCl में से Ag को हटाएगा, खुद इसके जगह बैठ जाएगा और Ag को निकाल के बाहर फेंक देगा। मतलब रिएक्शन तो होगी। और अगर रिएक्शन होगी तो क्या हम रख सकते हैं? नहीं सर, हम नहीं रख सकते हैं। फटाफट बताओ इसमें किसी को समस्या है? कोई ऐसा कहना चाहता है कि सर जादू हो गया, समझ में नहीं आया? जल्दी बोलो, कोई ऐसा है जिसको ये समझ में नहीं आया, जादू हो गया? फटाक से मुझे इतना बताओ किसको जादू हो गया है। जिसको जादू हो गया वो बोलो।
सर नहीं हुआ जादू।
क्या हो गया? कौन बोल रहा है? पहले जो बोल रहा है वो नाम बताओ और फिर बोलो। चलो अंशुल बोल रही है, अंशुल सर। आशुतोष बोल रहा है नहीं सर नहीं रख सकते हैं। समीर बोल रहा है नो मैजिक सर। अंशुल मैं फिर से बेटा रिपीट कर रहा हूँ, देखो AgCl compound है और कॉपर है, ठीक है, कॉपर में रख सकते हैं या नहीं? सिंपल कहानी। रिएक्शन होगा तो नहीं रखोगे, रिएक्शन नहीं होगा तो रखोगे, सिंपल।
एजीसीएल से सीयू रिएक्ट करेगा कि नहीं करेगा? देखते हैं। बेटा कॉपर की रिएक्टिविटी क्या है? जो अकेले मेटल है उसको चेक करो। अकेला जो मेटल है, यहाँ अकेला मेटल ये है और ये कंपाउंड में है, ठीक है? ये जो ये जो अकेला है, वो अकेले की कहानी क्या? अगर अकेले जाए ताकतवर है तो इसको मार के भगा के सीएल की जगह बैठ जाएगा। और अगर अकेले ताकतवर नहीं है तो इसको मार के यहाँ से नहीं भगा सकता, डिश्यूम नहीं कर सकता, ठीक है? कॉपर ज़्यादा रिएक्टिव या एजी ज़्यादा रिएक्टिव? सर कॉपर ज़्यादा रिएक्टिव, तो ये ज़्यादा रिएक्टिव है तो ये क्या करेगा? आएगा एजी को यहाँ से मार के भगाएगा और उसकी जगह पे बैठ जाएगा। तो अपने पास यहाँ से प्रोडक्ट क्या बन जाएगा? सर यहाँ से प्रोडक्ट बन जाएगा CuCl और साथ में बाहर कौन निकल जाएगा? एजी। मतलब ये रिएक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? सर ये रिएक्शन तो हो रहा है, और रिएक्शन होगा मतलब हम कॉपर के कंटेनर में सिल्वर क्लोराइड का सॉल्यूशन नहीं रख सकते। फटाफट बताओ, अभी भी कोई समस्या है? जल्दी बोलो। जिसके डाउट थे बेटा अभी क्लियर हो गया, ये एग्जाम का है वो क्वेश्चन है। भाई रुक जा, अभी बहुत सॉल्ट पे नहीं आया मैं, डबल डिस्प्लेसमेंट पे नहीं आया मैं, संयम रखो। हाँ जी बेटा, सही है बेटा रौनक, ठीक है। कोई ऐसा है जिसको जादू हो गया तो जल्दी बोलोगे सर जादू हो गया है, समझ में नहीं आ रहा है। चलो सेकंड क्वेश्चन मैं बोलता हूं, आंसर मुझे मैसेज करके देना, कोई कोई भी बोल के नहीं देगा। क्या मैं कॉमन सॉल्ट को आयरन कंटेनर में रख सकता हूं? Common salt is sodium chloride NaCl, compound है NaCl। क्या मैं NaCl को आयरन के कंटेनर में रख सकता हूं? यस नो, करो फटाफट। कैसे चेक करना? दे, देखो दोनों की रिएक्टिविटी कौन ज्यादा रिएक्टिव है। अगर अपने पास मेटल जो अकेला था वो हाई रिएक्टिव होगा तो नहीं रख पाओगे, लो रिएक्टिव होगा तो रख पाओगे। चलो तो देखते हैं। अनीश बोल रहा है नहीं रख सकते, आशुतोष बोल रहा है सर रख सकते हैं, अंशुल बोल रहा है नहीं रख सकते, रौनक बोल रहा है सर रख सकते हैं। क्या बात है यार, बड़ा अलग अलग आंसर आ रहा है। अरे भाई वो इतना मुझे ये बताओ सोडियम और आयरन में ज्यादा रिएक्टिव कौन है? पहले तो टेबल देख के बताओ, पहले टेबल देख के बताओ सोडियम और आयरन में ज्यादा रिएक्टिव कौन है। सारे से पूछ रहा हूं, सब मुझे आंसर करो, सोडियम और आयरन में ज्यादा रिएक्टिव कौन है?
ठीक है। अरे नलायक, कौन है ये बोलता है सर आयरन रिएक्टिव होगा? चलो। ठीक है, ओके, फाइन। अरे भाई टेबल देखो, टेबल, सोडियम ऊपर में बैठा है, आयरन नीचे में बैठा है, ठीक है? तो सोडियम हाई रिएक्टिव है, आयरन लो रिएक्टिव है, ठीक है? अब बात करते हैं कि क्या यहाँ पे अकेला कौन है, मेटल कौन है अकेला? आयरन। कंपाउंड में कौन है? सोडियम, ठीक है? कंपाउंड में कौन है? सोडियम, NaCl compound में है। और अकेला मेटल कौन है? आयरन है। चेक क्या हो, कौन किसको डिस्प्लेस करता है? अकेला जो होता है वो डिस्प्लेस करने के लिए जाता है जो कंपाउंड में बैठा है उसको। सिंपल सी कहानी है, जो अकेला है वो डिस्प्लेस करने जाता है जो कंपाउंड में बैठा है उसको, ठीक है? तो क्या आयरन सोडियम को डिस्प्लेस कर पाएगा? कब कर पाएगा? अगर आयरन स्ट्रांग हुआ, सोडियम वीक हुआ तो डिस्प्लेस कर पाएगा। अगर आयरन वीक हुआ, सोडियम स्ट्रांग हुआ तो डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। क्या लगता है देख के, कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा? सर नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि आयरन की रिएक्टिविटी लो है और सोडियम की रिएक्टिविटी हाई है, तो सोडियम को आयरन डिस्प्लेस नहीं कर सकता। मतलब यहाँ पे कोई भी रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। मतलब आप चाहो तो आयरन के कंटेनर में आप सोडियम को, सॉरी, आयरन के कंटेनर में आप चाहो तो सोडियम क्लोराइड या कॉमन सॉल्ट को रख सकते हो। खोपड़े में गया, जा रहा है या पार कर जा रहा है कि सर पार कर गया, समझ में नहीं आ रहा है। मुझे सबसे आंसर चाहिए, सबको बोल रहा हूँ, सारे मेरे को मैसेज करो, आया या नहीं आया, यस नो मैसेज करो मेरे को, समझ में आया कि नहीं आया, सबको बोल रहा हूँ। सल्फेट और क्लोराइड के बीच में बेटा दोनों अलग अलग एनायन है। सल्फेट होता है SO4 two minus, chloride होता है Cl minus, ठीक है? तो दो अलग अलग एनायंस हैं ये दोनों, ठीक है? जब आप आगे बढ़ोगे सर एनायंस क्या होते हैं तो समझ में आ जाएगा। सोडियम का डेली यूज कुछ नहीं है बेटा, ठीक है? सोडियम क्लोराइड का डेली यूज होता है। तो ये क्वेश्चंस क्लियर है? कोई ऐसा है जिनको इस क्वेश्चन, इन क्वेश्चंस में समस्या है तो फटाफट बोल दो कि सर समस्या है, समझ में नहीं आया, ठीक है? तो किसके कंटेनर में क्या रख सकते हैं ये ध्यान रखना। एक और भी इसी तरह का क्वेश्चन बनता है जिसको एसिड से रिलेट करके बताया जाता है, तो मैं बता दे रहा हूं आपको, ध्यान रखना। एक टेबल टाइप का बना दे रहा हूं, ठीक है? मैं यहां लिख रहा हूं, इधर लिख रहा हूं कंटेनर रिएक्टेंट। रिएक्टेंट का मतलब है जिसको रिएक्शन हम करवाने वाले हैं, ठीक है? तो किसको किसके कंटेनर में रख सकते हैं, नहीं रख सकते हैं, उसका टेबल में बना के बता रहा हूं, ठीक है? तो एक चीज जो क्वेश्चन आता है अपने पास, एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन आता है कि sour substance, sour सॉर मटेरियल्स, ठीक है, सॉर मटेरियल्स कंटेनर अगर मेरे पास मेटल है तो क्या रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं, केप्ट और नॉट, ठीक है। तो सॉर सब्सटेंस एग्जांपल में क्या है, कर्ड, एसिड, ठीक है, एसिड लाइक नीम, मतलब अपने पास ऐसे बोल सकते हो जैसे साइट्रिक एसिड हुआ जो नींबू में मिलता है, ठीक है। तो कर्ड या एसिड को हम क्या मेटल के कंटेनर में रख सकते हैं? नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि अपने को पता है कि एसिड जो है या कर्ड, कर्ड में भी एसिड मिलता है, लैक्टिक एसिड, तो लैक्टिक एसिड या नॉर्मल कोई भी एसिड है वो मेटल से रिएक्ट कर सकता है, इसलिए हम कभी भी सॉर सब्सटेंस को मेटेलिक कंटेनर में नहीं रख सकते। कोई ऐसा है जिसको ये समझ में नहीं आया तो फटाफट बताओ कि सर समझ में नहीं आया। कोई ये कहना चाहता है? कोई ये कहना चाहता है? चलो सेकेंड चीज, high reactive metal, high reactive metal को मैं लो रिएक्टिव, सॉरी या उल्टा लिख दिया यार, हाँ, compound of low reactive metal, low reactive metal के कंपाउंड को हाई रिएक्टिव मेटल कंटेनर, ठीक है। ऑब्वियस है कि अगर मेरे पास कंटेनर हाई रिएक्टिव मेटल का है और कंपाउंड मेरे पास लो रिएक्टिव मेटल का है तो भी हम नहीं रख सकते हैं, ठीक है। लो रिएक्टिव मेटल के कंपाउंड को हम हाई रिएक्टिव मेटल में नहीं रख सकते हैं, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। एक और भी यहाँ पे मैं आपको केस बता दे रहा हूँ, ठीक है। थर्ड केस कंटेनर वाली, बिटर सब्सटेंस, बिटर सब्सटेंस या बिटर मटेरियल लिख लो, ज्यादा बेटर है, बिटर मटेरियल, ठीक है। एग्जाम्पल में ले लो अपने पास NaOH, ठीक है, बेस जो होता है NaOH या बेसिक, ठीक है। तो इनको हम किसमें नहीं रख सकते हैं, तो ध्यान रखना, ठीक है, कि इनको अगर आप चाहो तो यहाँ पे कहानी थोड़ी सी अलग होती है, ठीक है। Can be kept in some metals और सम can not, ठीक है। मतलब ये अगर तुम थर्ड केस नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, इस केस को आप चाहो तो इग्नोर मार सकते हो, ये आपके लिए आपके सिलेबस की बाहर की चीज है, तो इसको चाहो तो इग्नोर मार दो। इन दोनों केसेस को ध्यान रखना कि अपने कोई क्वेश्चन आता है कि भाई, भाई साहब आप कर्ड को आयरन कंटेनर में रख सकते हैं क्या? नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि कर्ड में होता है एसिड, एसिड रिएक्ट कर जाता है आयरन के साथ में, ठीक है। उसी तरीके से बोलेगा कि लो रिएक्टिव मेटल के कंपाउंड को हाई रिएक्टिव मेटल के कंटेनर में रख सकते हो? नहीं रख सकते हो। क्यों? क्योंकि लो रिएक्टिव मेटल के कंपाउंड में से वो हाई रिएक्टिव मेटल जाके उसको रिप्लेस कर देगा। तो इन दोनों में कहानियों में समस्या तो मुझे फटाफट बोल भाई, बोलो।
डाउट डाउट डाउट।
बोलो। नीचे वाले को छोड़ के, नीचे वाला आपका केस नहीं है तो उसके लिए परेशान नहीं होना, ये बाद में पढ़ना है। ये ऊपर वाले दोनों में समस्या है तो फटाफट बता दो कि इन दोनों में से समस्या समझ में नहीं आया। जल्दी बोलो। ऊपर वाले दोनों केसेज में समस्या है किसी को? बोलो जल्दी।
No sir. No sir.
हाँ ठीक है। ये दोनों केसेस ध्यान रखिएगा कि किसको किसमें रख सकते हैं, किसको किसमें नहीं रख सकते। चलेगा? चलो तो ये टेबल फटाफट बेटा बना लो अपने कॉपी में, ये नीचे वाला नहीं बनाना, आपके काम की नहीं है, जिसको ज़रूरत है लगे कि सर ज़रूरत है बनाना है, मन है तो बना लो, बट इस पे मैं क्वेश्चंस फ़िलहाल कोई नहीं करा रहा, ठीक है। ये दोनों केसेस आप फटाफट कॉपी में चाहो तो आप मतलब चाहो तो नहीं, बनाना ही है, तो फटाफट इन दोनों को लिख लो आप, ठीक है। Sour material, curd, acid, metal के कंटेनर में नहीं रख सकते। Compound of low reactive metal, high reactive metal के कंटेनर में नहीं रख सकते। कुछ उल्टा आया, रख सकते हो। हाँ रौनक बोलो। चलो फटाफट इन दोनों टेबल को बना लो। मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ? बिहार से बिलोंग करता हूँ, ठीक है। स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछो। चलो ठीक है, सबने लिख लिया इसको? सब कोई का हो गया यहाँ तक बेटा? ये दोनों क्वेश्चन, ये दोनों पॉइंट्स हो चुके हैं। कोई ऐसा जो लिख रहा है? चलो ठीक है, ओके। तो अपन आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं, कुछ नया नहीं पढ़ा रहा। अब जिसके डाउट्स है फटाफट अपने डाउट पूछ लो और फिर आज की सभा समाप्त कर देंगे, ठीक है। तो जिसको डाउट है वो हैंड रेज करो, मैं नाम बोलते जाऊँगा, पूछते जाना, इसके आगे मैं कुछ नहीं पढ़ा रहा। हाँ हैंड रेज करो फिर डाउट पूछना कि सर समस्या कोई चीज है। ओके अली बोलिए बेटा, क्या डाउट है?
Sir last one reaction with base.
छोड़ दो, कभी फुर्सत में, ठीक है, अभी नहीं। ओके चलेगा। एक या एक एग्जांपल याद दिलाता हूँ रिएक्शन विद बेस का, ठीक है। मैंने क्यों बोला कभी होगा कभी नहीं होगा। अगर आपको याद हो तो बेटा मैंने एक एग्जांपल कराया था कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का जिंक के साथ में, तो अगर आप सोडियम हाइड्रोक्साइड के जिंक के सोडियम हाइड्रोक्साइड को जिंक के कंटेनर में रखोगे तो रिएक्शन हो जाएगी। याद करो सोडियम जिंकेट बनता था और हाइड्रोजन गैस निकलता था, तो वहाँ रिएक्शन होगी तो हम नहीं रख सकते। लेकिन वही सोडियम हाइड्रोक्साइड को अगर आप चाहो तो आप किसी और कंटेनर में रख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप चाहो तो आपके पास मान लो एक कंटेनर है, मान लो मैंने ले लिया एक कंटेनर है, सिल्वर का कंटेनर ले लिया, उसमें रख सकते हैं क्या? रख सकते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड को, वहां पे कोई रिएक्शन नहीं होगी। तो यही कहानी है अपने पास कंटेनर वाली बेसिस की, ठीक है। चलेगा अली? चलेगा बेटा? एक एक एग्जांपल मैंने आपको बता दिया, डन है। तो कुछ केसेज में रख पाते हैं, कुछ केसेज में नहीं रख सकते। ओके, तो कोई बोला है सर स्कूल स्कूल बेल जो है वो मेटल का बनता है। अरे भाई क्यों बनता है? क्योंकि सोनोरस होता है मेटल की प्रॉपर्टी, इसलिए स्कूल बेल बनता है ताकि आवाज अच्छे से जाए। Electric wires made up of copper, भैया क्यों बनता है? क्योंकि क्योंकि कॉपर की कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। और भी ऑन करके पूछ लो यार, क्या है ये कि वायर्स क्यों बनाएंगे कॉपर का? प्लास्टिक का तो नहीं बनाएंगे, लकड़ी का तो नहीं बनाएंगे, किसी और चीज का तो, डायमंड का तो नहीं बनाएंगे, किसका बनाएंगे? आयरन का, कॉपर का, लेड, सॉरी आयरन का, कॉपर का, एल्यूमिनियम का, जिंक का, गोल्ड का, सिल्वर का। क्यों? क्योंकि इनकी कंडक्टिविटी हाई होती है, ठीक है। चलो बोलो next question. Sir why aqua regia clear one layer of gold? Aqua regia क्यों one layer of gold clear करता है बेटा? एक्वारेजिया होता है H N O three plus H C L, ठीक है, H N O three plus H C L होता है। और इसके वजह से होता क्या है कि जब aqua regia one is to three ratio में होता है, जब इसको रिएक्ट कराया जाता है गोल्ड के साथ, तो होता ये है कि जो गोल्ड के ऊपर में जो टार्निश्ड लेयर होता है वो इसके साथ बहुत आसानी से रिएक्ट करता है, क्योंकि वहां पे क्या होता है कि ऑलरेडी जो है वो हाइपो हाइपो कंपाउंड्स बनने लगते हैं, ठीक है। ऐसे समझ लो एक कॉम्प्लेक्स टाइप की चीज होती है, एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनता है, एक लाइन में बता रहा हूं मैं, ठीक है। तो वो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बना लेता है अपने पास जो एक्वारेजिया होता है, और इस वजह से वहां से एक लेयर को वो हटा देता है, कॉम्प्लेक्सेस बना लेता है वो, ठीक है, क्लोराइड का कॉम्प्लेक्स बनाता है वो। अगर आप और डिटेल्स में जानना चाहते हो तो। सर एल्यूमिनियम के साथ एसिड एसिड रिएक्ट करेगा कि नहीं करेगा? ओके ठीक है, तो देखो एल्यूमिनियम के साथ एसिड रिएक्ट करेगा कि नहीं करेगा, कहानी इसमें कुछ ऐसी है कि अगर एल्यूमिनियम के साथ एसिड रिएक्ट तो सर कर सकता है, उसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन बस एक समस्या वहां आती है, वो समस्या आती है कि एल्यूमिनियम के ऊपर ऑक्साइड का लेयर नहीं होना चाहिए। तो आप कर ये सकते हो कि एल्यूमिनियम के छोटे छोटे टुकड़े करो और उसको एसिड के अंदर डाल दो, रिएक्ट करेगा। लेकिन अगर एल्यूमिनियम को पूरा स्ट्रिप एसिड के अंदर डाल दोगे तो होता क्या है कि उसके ऊपर में क्या होता है कि ऑक्साइड का लेयर बन जाता है, और जो ऑक्साइड का लेयर बन जाता है उसके वजह से क्या करता है वो फर्दर रिएक्शन को रोक देता है। कॉपर सल्फेट वाले एग्जांपल में भी सेम होता है, आयरन जो है एक टाइम के बाद रिएक्ट करना बंद कर देता है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन से, क्योंकि उसके ऊपर में क्या होता है कॉपर डिपॉजिट हो जाता है। अब डिपॉजिट हो गया तो रिएक्ट कहाँ से करेगा? और ये एक बहुत बड़ा रीजन है जिस वजह से हम एल्यूमिनियम के वेसल्स यूज करते हैं, क्योंकि उसका ऑक्साइड ज्यादा स्ट्रांग होता है, मतलब वो रस्टिंग होने के बाद ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है in comparison to pure condition.
सर लिंक क्या बोला? Link of petrol pencil sir aluminium react with acid clear है? अली? बोल भाई। जिंक के साथ भी सेम कहानी होता है, ठीक है? जिंक का भी, जिंक के ऊपर भी लेयर बनता है और लेयर बहुत स्ट्रांग होता है, इसलिए फर्दर रिएक्शंस वो रोक देता है। Sir link of pencil conduct electricity बेटा लिंक ऑफ़ पेंसिल मेरे को समझ में नहीं आप क्या कहना चाहते हो? अरे यार, ठीक है। बेटा वो क्या होता है अपने पास? जो पेंसिल लेड जो होता है, वो पेंसिल लेड होता है अपने पास कार्बन, ग्रेफाइट, और ग्रेफाइट की कंडक्टिविटी हाई होती है, इसीलिए वो रिएक्ट, वो कंडक्ट कर देता है इलेक्ट्रिसिटी को, ठीक है। Graphite is a good conductor but diamond is a bad conductor, दोनों ही कार्बन है। Element react with oxygen to give a compound with a high melting point. This compound is also soluble in water. The element when, बेटा ये क्वेश्चन क्या है, फिर से बोलो। एन एलिमेंट रिएक्ट ले ऊपर चला गया, मुझे एक बार ऑडियो ऑन करके बोलना, ठीक है। Next question, when we put lemon juice in the iron container, hydrogen gas is produced, can we identify with matchstick? हाँ, क्यों नहीं कर सकते मैचस्टिक से, मैचस्टिक के साथ लेमन जूस को। When we put lemon juice in the container it produce gas is produced. देखो एक चीज ध्यान रखो, सुनो, एक समस्या है यहाँ पे। एक्चुअल में क्या है ना, ऐसा समझ लो कि देखो जब लेमन जूस को आप आयरन रखते हो तो रिएक्टिविटी बहुत कम होती है, तो वहाँ जो हाइड्रोजन गैस निकलेगा ना वो बहुत कम निकलेगा, तो उसको मैस्टिक के साथ चेक करना थोड़ा टफ है। लेकिन हाँ, अगर आप अमाउंट अच्छे खासे निकाल दो तो टच उसको चेक कर सकते हो, उसमें कोई मना नहीं है। बट दिक्कत ये होती है ना कि वहाँ जो हाइड्रोजन निकलता है वो निकलता ही बहुत कम है, तो उसको इसलिए टेस्ट करना मुश्किल है। हाइड्रोजन को आप कभी भी चेक कर सकते हो यार, बहुत जल्दी जल्दी ऊपर नीचे। एक है ऑडियो ऑन करके बोलो यार। Galvanization is a method of protecting steel from iron rusting. हाँ ठीक है, गैल्वेनाइजेशन इसलिए करते हैं क्योंकि वहाँ पे जिंक ऑक्साइड का लेयर बन जाता है और जिंक ऑक्साइड के साथ भी सेम कहानी है, वो फर्दर ऑक्सीजन के रिएक्शन को रोक देता है। Why we can not make wire of graphite? बेटा ग्रेफाइट का वायर कैसे बनाओगे? सॉलिड चीज है, सॉलिड ऐसे टाइप है, ठीक है, उसको आप मोड़ नहीं सकते, वो ब्रिटल होता है, ठीक है, वो ब्रिटल होने की वजह से आप उसका वायर नहीं बना सकते, उसके में वो प्रॉपर्टी नहीं होती है जो प्रॉपर्टी मेटल्स में होती है, जैसे कि कौन सी, मैलेबिलिटी, डक्टिलिटी। यार इतना लंबा चौड़ा क्या लिखा है? एन एलिमेंट रिएक्ट विथ, पार कर गया। जो भी पूछा है ऑडियो ऑन करके पूछो। Which metal is best react with, which metal is best react with lemon juice? यार ऊपर वाले किसी को रिएक्ट करा दो, लिथियम को करा दो, सोडियम को करा दो, पोटेशियम को करा दो, कैल्शियम को करा दो, सभी रिएक्ट कर जाएँगे। सर डज गोल्ड सीन, क्या पता यार, एक एक ऑडियो ऑन करके बोलो यार, ऐसे मैसेज भेजोगे तो सर पता थोड़ी चलेगा, कुछ से कुछ इतना लंबा चौड़ा लंबा चौड़ा मैसेज कर रहे हो, पता ही नहीं चल रहा है क्या बोलना चाहते हो। The an element which react with oxygen to give a compound with a high melting point. This compound is also soluble in water. The element is likely to be.
High melting point sodium oxide ये भी ले सकते हो। Sodium oxide high melting point होता है। बहुत सारे हैं, कोई एक नहीं है, बहुत सारा है। सोडियम ऑक्साइड है, जो कि सॉल्युबल इन वाटर होता है। पोटेशियम ऑक्साइड है, जो सोडियम जो सॉल्युबल इन वाटर होता है। मेल्टिंग पॉइंट इसका बहुत हाई होता है। लिथियम ऑक्साइड है, वो भी सेम कंडीशन है। कैल्शियम ऑक्साइड है, वो भी सेम कंडीशन है। बहुत सारे हैं यार। आयरन नहीं है। आयरन आसानी से सॉल्युबल नहीं होता। आयरन ऑक्साइड आसानी से सॉल्युबल नहीं होता है पानी में, ठीक है? मुश्किल से सॉल्युबल होता है। उससे बेटर है ये सोडियम ऑक्साइड वगैरह। टिन क्या होता है? टिन एक मेटल है बेटा एस एन स्टैनम को बोलते हैं टिन। स्टैनम, ठीक है? उसको बोलते हैं tin. Iron oxide, aluminium oxide, ये बेटा आसानी से रिएक्ट, ये आसानी से सॉल्युबल नहीं होता है। हाँ जिंक ऑक्साइड है, वो भी आसानी से हो जाता है, उसका भी बना सकता है। आयरन ऑक्साइड आसानी से सॉल्युबल नहीं होता, उससे बेटर है, बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है। अब कुछ नहीं दिया तो आयरन ऑक्साइड को मान सकते हो। अब डिपेंड करता है कि पास, आपके पास ऑप्शंस क्या क्या दिए हुए थे। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग भी बताना पड़ता है बहुत बार, क्योंकि आपके पास बहुत सारे हैं यार जिसके मेल्टिंग पॉइंट हाई होती है, ठीक है? तो आपके पास ऑप्शंस क्या क्या दिए हैं उसमें से चूज़ करना पड़ेगा। What is barium barium एक मेटल है। और क्या? जैसे टिन है, टिन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? सर, टिन का एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टी, ठीक है? बैरियम का होता है fifty four, fifty five, fifty six fifty six. Barium का होता है फिफ्टी सिक्स, टिन का होता है फिफ्टी। बोलो। यूज़ ऑफ़ टिन यार देखो, टिन जो है ना, वो पहले जमाने में ना स्ट्रिप्स बनाने के काम आता है, ठीक है? ऐसे अलॉयज बनाने के भी काम आता है। Scientific name of iron ferrous ferrous बोलते हैं F E F E double R O U S ferrous spelling please noble metals क्या होते हैं? बेटा नोबल मेटल्स होते हैं जो नीचे के मेटल्स होते हैं, उनको बोलते हैं नोबल मेटल्स देखो, जो रिएक्टिविटी बहुत कम दिखाते हैं। Copper I copper silver gold इनको बोलते हैं नोबल मेटल्स इनकी रिएक्टिविटी बहुत कम होती है। तो वो मेटल जो रिएक्टिविटी सीरीज़ में सबसे नीचे मिलते थे, उनको बोलते हैं नोबल मेटल्स इनको एक और भी नाम बोला जाता है that is coinage metal coinage metal क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनके सिक्का बनता था पहले। क्वाइंस बनते थे कॉपर के सिल्वर के गोल्ड के। क्यों? क्योंकि इनकी रिएक्टिविटी काफ़ी कम होती है। तो ध्यान रखना नोबल मेटल्स क्या होते हैं? जिनकी रिएक्टिविटी काफ़ी कम होती है। For example silver gold platinum sorry copper इसमें इंक्लूड नहीं होता। नोबल मेटल में कॉपर इंक्लूड नहीं होता बट क्वाइनेज मेटल में प्लेटिनम क्वाइनेज मेटल में कॉपर आता है नोबल मेटल में नहीं आता। तो silver gold platinum are known as noble metals ठीक है? जिनकी रिएक्टिविटी बहुत कम होती है। क्वाइनेज मेटल हो गया copper silver gold diamond react क्या? क्लियर है? भाई जिसको क्वेश्चन पूछा आंसर देता हूँ, कम से कम बोल दो कि हाँ सर क्लियर है, नहीं है, समझ में आया, नहीं आया, धड़ाधड़ धड़ाधड़ बस क्वेश्चन डाले जाते हो। What is barium use of barium या बैरियम के बहुत सारे कंपाउंड्स बनते हैं। अब आप किस रेस्पेक्ट में पूछ रहे हो, इस पे भी डिपेंड करता है ना। वैसे पटाखे वगैरह में भी बैरियम यूज़ होता है, बैरियम के कंपाउंड यूज़ होते हैं क्योंकि वहाँ पे कलर्ड वो कलर देता है, ठीक है? तो पटाखे वगैरह बनाते हैं तो उसमें बैरियम के कंपाउंड यूज़ करते हैं अपन।
चलो, ठीक है। तो आइए सबके डाउट क्लियर है। कोई ऐसा तो नहीं है ना जिसका डाउट रह गया? चलो, ठीक है। तो सबके डाउट क्लियर है तो अपन आज की सभा समाप्त करते हैं। ठीक है? Okay bye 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 Anish bye bye what is use of tin बेटा इसके बहुत सारे बनाते हैं एलॉयज बनाते हैं, या फिर कंटेनर्स बनते हैं टिन के। Non metal which exist in pure which exist in liquid state at room temperature but बताया तो था ब्रोमाइन ब्रोमीन है बेटा नॉन मेटल जो लिक्विड होता है। ठीक है? चलो, ठीक है तो diamond react with which substance बेटा डायमंड की रिएक्टिविटी बहुत कम होती है बट रिएक्ट करता है वो। क्या बोला है भाई? इतना लंबा चौड़ा मैसेज करोगे कैसे कॉपी पेस्ट करके तो मैं कुछ नहीं कर सकता, बोल के बताओ मुझे को, ठीक है? चलो, ठीक है, ओके, चलो ठीक है तो आज की सभा समाप्त करते हैं, अगले क्लास में फिर मिलेंगे, जो भी आपके डाउट्स हैं वो लेके आना, ठीक है? चलो।